आप सभी को मेरा स्क्रीन दिख रहा है ना?
ये सर दिख रहा है।
हाँ, okay.
Yes sir, yes sir.
हाँ, यहाँ आपको एक U R L C I L hyphen N T S India dot net slash Odia, ये हमारा लिंक है। ये इस लिंक पे आपको क्वेश्चन आइटम इनपुट करना है। आ, इसके बारे में आपको पता चला होगा, आ, आ, कल के सेशन में ही आपको पता चला होगा। जैसे ही आप इसके लिंक पे क्लिक करेंगे आपको ये वेब पेज आपको दिखाएगा। ये पहला पेज है, ये होम पेज कहते हैं। ये पहला पेज आपको दिखाएगा, आपको नजर आएगा। इसमें आपको लॉगिन है, इसमें यूजर नेम और पासवर्ड डालना है। यूजर नेम है आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी। आप रजिस्ट्रेशन कर, करते वक्त कौन सा ईमेल आईडी दिए थे वो आपका यूजर नेम होगा, और पासवर्ड आपका मोबाइल नंबर होगा। आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त कौन सा मोबाइल नंबर दिया था वो उसको आप इसमें डालना है। ये यूजर नेम में ईमेल आईडी होगा और पासवर्ड में आपका मोबाइल नंबर होगा। यहाँ तक तो ठीक होगा, सबको ये पता चला होगा। इसके बाद क्या करना है हम देखेंगे। यूजर नेम और पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपको एक दूसरा पेज नजर आएगा। इस दूसरे पेज में आपको क्वेश्चन आइटम इनपुट करना है। यहाँ पे आपको छह टैब्स, ये one two three four five six, ये छह टैब्स आपको दिख रहे हैं। ये ये सारे टैब में जो जो इंफॉर्मेशन आपको डालना है उस डालने के बाद सबमिट करते हैं तो आपका एक क्वेश्चन आइटम इनपुट होगा। ये पहला I F C particular है, इसके बारे में ये आपको जरूरत नहीं है, इसको छोड़ दीजिए। दूसरा दूसरे पे आइए, aspect number, aspect number and name. Aspect number और नेम क्या होता है? आप आपका प्रश्न यदि लैंग्वेज में हो, आपका प्रश्न लैंग्वेज में हो है या लिटरेचर पर है, अभी पर्सनालिटी को छोड़ दीजिए, आप लैंग्वेज या लिटरेचर के ऊपर प्रश्न बनाइए। आप लैंग्वेज में प्रश्न बना रहे हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, आपको एक ट्री नजर आएगा, लैंग्वेज का ट्री नजर आएगा। इसके ए ट्री को आप एक बार फिर क्लिक करेंगे तो आपको उसके लेवल्स, सब ट्रीज नजर आएंगे, phonological level, morphological level, syntactic level और सिमेंटिक लेवल। इसके भी अंदर आपको क्लिक करते वक्त आपको और सारा सब कंपोनेंट्स जो जो है आपको नजर आएगा। आप सिंगल साउंड पे करेंगे या ये आपको नजर आएगा। अगर इस आ, हम चाहते हैं कि आप स्पेसिफिकली किसी को क्लिक करें, अगर आपको इतना स्पेसिफिक नहीं जानते हैं तो आप लैंग्वेज के ऊपर क्लिक कर सकते हैं या फिर उसके अंदर जो सब कंपोनेंट है फोनोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, सिंटैक्स, सिमेंटिक्स, इसके ऊपर भी आप क्लिक करके आप नेक्स्ट में जा सकते हैं। ऐसे ही लिटरेचर पर भी है। लिटरेचर के अंदर जेनेसिस, जेनेरिक्स, एस्थेटिक्स और अफेक्टिव। अगर अगर आप इसके ट्रायंगल शेप को क्लिक करेंगे तो ये ट्री बढ़ता जाएगा। आप स्पेसिफिकली किसी आपको जानता है कि आ, किसी के ऊपर आपको क्लिक करना है, आप अगर नहीं जानते हैं तो आप लिटरेचर पर क्लिक कर सकते हैं या फिर उसके sub components genesis, generics, aesthetics या अफेक्टिव पर क्लिक कर सकते हैं। मैं अभी एक हिंदी का क्वेश्चन इनपुट करके आपको बताऊंगा, क्योंकि हाँ मुझे odia नहीं आता है, इसलिए आप मैं हिंदी में जैसा कर रहा हूं आप उसी तरह odia में कीजिए। आ, मैं अभी एक प्रश्न ले रहा हूं, ये लिटरेचर का प्रश्न है। आ, इसका number two one two zero five one, men and women poets, इसके बारे में एक प्रश्न बना रहे हैं। आप इसको टू वन टू जीरो यहाँ पे है, two one two zero five one, men and women poets. आपको इस तरह जाने की जरूरत है। अगर आपको इस तरह जाने की जाने को नहीं आ, मिल रहा है तो आप इसके ऊपर जेनेसिस के ऊपर ही क्लिक करके आप नेक्स्ट से कर सकते हैं। मैं अभी specifically men and women poet के बारे में एक प्रश्न बना रहा हूं, इसीलिए मैं इसके ऊपर क्लिक किया। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं, आप एस्पेक्ट नंबर और एस्पेक्ट नेम खुद ब खुद यहाँ पे आ जाएगा। आपको कुछ लिखने की या टाइप करने की जरूरत नहीं है। मेन एंड वुमेन पोएट, इसके बाद आप नेक्स्ट क्लिक करेंगे। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद यहाँ पे डायमेंशनल प्रॉब्लम आपको मिल जाएगा। आप कौन से डायमेंशन के ऊपर आप प्रश्न बना रहे हैं ये है। अगर आप लैंग्वेज में प्रश्न बना रहे हैं तो ज्यादातर स्पेसिफिक को आप चूज कर सकते हैं, या फिर जैसे ही आप प्रश्न बनाएंगे, दो तीन प्रश्न जैसे आपको बनाएंगे आपको पता चल जाएगा आपको किसके ऊपर किस आइटम को सिलेक्ट करना है। मैं अभी स्पेसिफिक को सिलेक्ट कर रहा हूं। अगर आप लैंग्वेज पे प्रश्न बना रहे हैं तो यहाँ पर चेंज होगा। सिर्फ मैं यहाँ पर लैंग्वेज किया तो यह फॉर्म, स्ट्रक्चर, मीनिंग और यूसेज आ जाएगा। आप प्रश्न किसके ऊपर बन रहा है ये आपको ये आपके ऊपर है, आप कौन सा सेलेक्ट करेंगे। मैं अभी लिटरेचर के ऊपर बना रहा हूँ। इसके बाद स्पेसिफिक में क्लिक करूंगा।
ये मेरा तीसरा टैब भी पूरा हो गया। अब मैं चौथा टैब में जा रहा हूँ, एडमिनिस्ट्रिंग डिटेल्स। एडमिनिस्ट्रिंग डिटेल्स ये एग्जामिनर जो है उसके उसको ज्यादा मदद मिलेगा, ताकि वो कोई एग्जाम बना रहा है या लैब एग्जाम या फिर कोई मैथमेटिकल एग्जाम बना रहा है, लैब एग्जाम में को क्या क्या उपकरण चाहिए उसके बारे में अगर आपको इंफॉर्मेशन देना है तो आप एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स में डाल सकते हैं। अभी इस वक्त इस एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स को भरने की जरूरत नहीं है, आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद इंस्ट्रक्शन टू एग्जामिनी, जो एग्जामिनी जो स्टूडेंट एग्जाम दे रहा है उसको इस प्रश्न के ऊपर क्या इंस्ट्रक्शन आपको देना चाहिए। एक सैंपल में दिखा रहा हूं आपको। इंस्ट्रक्शन टू स्टूडेंट, सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर अभी एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स में आपको अभी कुछ नहीं भरना है। इंस्ट्रक्शन टू the examinee, आप स्टूडेंट को क्या इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं इस प्रश्न के उत्तर देने के लिए आप यहाँ पे डालना है। मैं अभी सही विकल्प का चयन कीजिए, ऐसा मैं इंस्ट्रक्शन यहाँ पे डाल रहा हूँ। आप मैं हिंदी में डाला हूँ, आप, आप उसको odia में डाल डालना पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट है, ये इम्पोर्टेंट टैब है क्वेश्चन आइटम। यहाँ पे आपको इनपुट क्वेश्चन इनपुट करना है। आ, जैसे कल ने आ, शकुंतला मैडम ने आपको बोला था दस आइटम टाइप्स के बारे में, हम वो सारे आइटम टाइप्स यहाँ पे डाले हैं। ऑब्जेक्टिव में पांच और सब्जेक्टिव में पांच। ऑब्जेक्टिव में constant alternative, multiple choice, multiple facet, matching और रीअरेंजमेंट। सब्जेक्टिव में simple question, completion, short answer, long answer और प्रॉब्लम सॉल्विंग। अभी मैं मल्टीपल चॉइस के ऊपर प्रश्न बना रहा हूँ, इसीलिए मल्टीपल चॉइस को सेलेक्ट करूंगा। मेरा क्वेश्चन आइटम जो है मैं ये यहाँ पे डालना हूँ। मेरा मेरा क्वेश्चन क्या है मैं इस टेक्स्ट बॉक्स में डालना डालना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कि जो जो मैंडेटरी है, आप यहाँ पे एक रेड कलर का सिंबल जो आ रहा है, ये स्टार जो है, आप इसको मैंडेटरी समझ सकते हैं। यहाँ पे हमने दिया है। अभी मैं क्वेश्चन आइटम आपको दिखा रहा हूँ। ये हिंदी का क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन आइटम टाइप करना है। मांझी ना बजाओ वंशी निम्न में से किस कवि की कविता है? जो ये ये कविता किस कवि ने बनाया, ये एक प्रश्न है। इसके हमने छह ऑप्शन आपको देने के लिए टेक्स्ट बॉक्स छोड़े हैं। आज सारे छह देना जरूरी नहीं है, सिर्फ अगर आप चार ऑप्शन दे रहे तो आ, आ, काफी होगा। मैं अभी ऑप्शन आपको आ, बताऊंगा कैसे डालना है। ये पहला ऑप्शन है, प्लीज एंटर फर्स्ट ऑप्शन। ये पहला ऑप्शन आप यहाँ पे डालिए और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे डालिए और तीसरा ऑप्शन इस तीसरे टेक्स्ट बॉक्स में डालिए और चौथा ऑप्शन यहाँ पे चौथे टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर डालिए। ये चार ऑप्शन हो गए। इसके पहले आप वन टू थ्री फोर या ए बी सी डी लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप ऑप्शन क्या है उसको डालिए। उसके बाद आंसर की, इस चार ऑप्शन में कौन सा करेक्ट आंसर है, आप इस आंसर की, अगर मल्टीपल चॉइस या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है तो आपको पूरा आंसर, जो आंसर ऑप्शन में आपने आ, कौन सा सही आंसर है आप उसको डालना पड़ेगा। अगर आप सब्जेक्टिव मतलब simple question, short answer, long answer दे रहे हैं तो इस आंसर की इस इस जगह पे आप आंसर क्यों, उसका आ, क्या इम्पोर्टेंट पॉइंट, उस आंसर देने के लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या हो सकता है, आप उसको सिर्फ उतना दीजिए इस आंसर क्यू में। वो सब्जेक्टिव के लिए, ये ऑब्जेक्टिव के लिए आपको पूरा आंसर, जो आंसर ऑप्शन में आपने दिए थे मैं वही कॉपी पे कॉपी करके यहाँ पे पेश कर रहा हूँ। इस प्रश्न को कितना मार्क्स आप दे सकते हैं ये भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। ये आप तो एक नंबर का है या दो नंबर का है, आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और इस प्रश्न को आंसर करने के लिए कितना वक्त चाहिए ये भी आप डाल सकते हैं। ये दो मिनट लगेगा इसको, आपके ऊपर है, आप क्वेश्चन जैसे कैसे बना रहे हैं और उसके ऊपर आपका मार्क्स और टाइम डिपेंड होगा। स्कोरिंग प्रोसीजर है ये, अगर आप ऑब्जेक्टिव ले रहे हैं तो ज्यादातर एन्यूमरेटिव आपको सेलेक्ट करना है। कल शकुंतला मैडम जी ने बोला था आपको कैसे इसको चूज करना है। अगर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना रहे हैं तो एन्यूमरेटिव स्कोरिंग प्रोसीजर में ज्यादातर एन्यूमरेटिव रहेगा। अगर आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन बना रहे हैं तो स्कोरिंग प्रोसीजर एनालिटिकल होगा। इस सिर्फ इस दो को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ग्लोबल क्वालिटी अभी नहीं आएगा। सिर्फ अगर आ, मैं यहाँ ऑब्जेक्टिव टाइप बना रहा हूँ इसीलिए एन्यूमरेटिव होगा। ये सब कंपोनेंट खुद ब खुद आ जाएगा, आपको इसके ऊपर कुछ टाइप नहीं करना है। ऑब्जेक्टिव, इस प्रश्न के द्वारा आपका उद्देश्य क्या है, किस क्या, क्या आप बच्चे का क्या नॉलेज आपको आप पहचान सकते हैं इस क्वेश्चन के द्वारा, आप इस यहाँ पे डालना है। मैं भी ऑब्जेक्टिव यहाँ पे डाला हूँ। केदारनाथ अग्रवाल की कृति के संबंधित ज्ञान का परीक्षण, आप उस बच्चे का बच्चे का ज्ञान, हाँ madam,
Excuse excuse me sir. Sir sir जो है एनुमरेटिव, ये क्या है सर?
हाँ ये स्कोरिंग प्रोसीजर, ये स्कोरिंग प्रोसीजर है।
ये, ये क्या है?
आप एन्यूमरेटिव मतलब आप ऑब्जेक्टिव टाइप में सिर्फ मार्क्स देते हैं, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, आप ऐसे मार्क्स देते चले जाएंगे।
हाँ।
आप इसको काउंट कर सकते हैं, एक दो तीन चार। एनालिटिकल में आप क्या करते हैं, आपको वो बच्चे ने क्या आंसर दिया है, शॉर्ट आंसर या लॉन्ग आंसर में आपको क्या आंसर दिया उसको एनालाइज करके उसके बाद आपको मार्क्स देना पड़ेगा, इसलिए वो एनालिटिकल होगा। एन्यूमरेटिव सिर्फ आप नंबर देते हैं, आप अगर बच्चे ने ठीक आंसर दिया है तो एक नंबर देंगे, अगर गलत दिया है तो आपको जीरो नंबर देते हैं। इसीलिए ऑब्जेक्टिव टाइप एन्यूमरेटिव में आएगा। और सब्जेक्टिव में बच्चा short answer long answer में।
Excuse me sir, excuse me sir.
हाँ
Sir ये ये हम लोग जैसे कि टाइप कर लेंगे, बना लेंगे सर, आ, उसका प्रिंट आउट भी हम लोग स्कूल से निकाल सकते हैं क्या सर?
हाँ मैडम, आप उसको उसके बारे में मैं बता दूंगा, पहले आप इसको गौर से देखिए, उसके बारे में मैं बता दूंगा। अभी ऑब्जेक्टिव
सर जो टाइम, सर एक मिनट जस्ट, ये जो टाइम का प्रोसीड्योर है, टू मिनट टू मार्क को टू मिनट, पाँच मार्क को पाँच मिनट, ऐसा कुछ है या हम लोग सोच के
नहीं नहीं सर, आपके ऊपर है, आप आप प्रश्न आप बना रहे हैं, इस प्रश्न को आप कितना नंबर डाल दे सकते हैं, आप इस ये आपके ऊपर है। आप मार्क्स पांच नंबर का है तो तो आप मिनट भी आप आपके ऊपर है, कितना मिनट आप दे सकते हैं इस प्रश्न को। ये मैंडेटरी नहीं है, दो तो दो ही चाहिए, तीन या तीन ही चाहिए, ऐसा नहीं है सर।
Excuse me sir.
हाँ
सर ये जो एक क्वेश्चन के लिए दो मिनट या एक मिनट दिया गया है, तो टाइम खत्म होने के बाद वो क्वेश्चन का आंसर हम अटेम्प्ट कर सकते हैं या वो ओवर हो जाएगा, वो नहीं
हाँ नहीं नहीं मैडम, ये सिर्फ एक पैरामीटर है, इसके बाद भी वो कर सकते हैं, एक पैरामीटर है ये सिर्फ।
Okay
एक क्वेश्चन कितने मिनट में वो कंप्लीट करता कर सकते हैं,
okay
sir
ideally इतना मिनट हो सकता है, ये हम दे रहे हैं।
okay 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 thank you.
हाँ हाँ ये एक मिनट मैडम, ये सिक्स्थ टैब आइटम फॉर्मेट, इसके बारे में मैं बोल देता हूँ। ये यहाँ हाँ एक मिनट सर, उसके बारे में नहीं आओ।
sir match the following.
Medium and mode of presentation written ही होगा, इसके उसको चेंज मत कीजिए, ये रिटर्न होगा। एजुकेशन लेवल, ये प्रश्न किसके किस एजुकेशन लेवल पे आएगा, आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। ये एल वन ग्रेजुएट का है, मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप एल टू के पे क्वेश्चन बना रहे हैं तो L two basic, intermediate, advance ऐसा है, आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। रैशनल मतलब आप इस प्रश्न को कैसे जस्टिफाई कर रहे हैं, क्यों आप ये प्रश्न को पूछ रहे हैं, इसके बारे में आपको यहाँ पे डालना है रैशनल। मैं अभी एक रैशनल डाल के बताऊं। उपयुक्त प्रश्न के द्वारा, इस प्रश्न के द्वारा
Sir, excuse me sir, excuse me sir.
Sir
परीक्षार्थी के कवि केदारनाथ अग्रवाल।
सर ये रैशनल में हम, हम देख रहे थे मगर कुछ नहीं आ रहा था। सुबह तो हम भी ट्राई कर रहे थे सर।
एक मिनट मैडम, मैं ये खत्म कर दूंगा, आप फिर इससे आपके क्वेश्चन लेंगे। यहाँ पर संबंधित ज्ञान का पहचान, आइडेंटिफिकेशन लेवल पे आप इस इस प्रश्न से द्वारा विद्यार्थी के आइडेंटिफिकेशन कैसे करता है ये आप इससे जान रहे हैं। अगर आप सब्जेक्टिव ले रहे हैं तो पहचान उत्पादन के स्तर पर एक वो कैसे ये क्वेश्चन बना रहा है, वो कैसे ये क्वेश्चन का आंसर लिख रहा है, इसके ऊपर आप रैशनल लिख सकते हैं। ये उसके बाद choice index, feasibility, discrimination, meanability, इसके बारे में आपको ज्यादा इनपुट करने का कोई जरूरत नहीं, आप कर भी नहीं सकते हैं। ये छह स्टेप है। इसके बाद आप सबमिट करते हैं तो आपका क्वेश्चन कंप्लीट, ये क्वेश्चन हमारे डेटाबेस में आ जाएगा। अगर आप का कोई if you find any, if you want to check, आपको चेक करना है कि मैंने सब ठीक तरह से भरा है या नहीं, आप इसके टैब के ऊपर क्लिक करके एक बार आप क्लीन आप देख सकते हैं आपने क्या क्या इनपुट किया है।
Sir, how will check sir?
अगर आप
How I will check?
एक मिनट यहाँ पे क्लिक कीजिए मैडम, आपको फिर से, हाँ एक मिनट, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, आपको पूरा मिल जाएगा।
Question item.
तो आप उसके बाद Submit button click कीजिए।
Okay, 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 okay.
जैसे आप सबमिट बटन क्लिक करेंगे आपका क्वेश्चन यहाँ पे आ जाएगा।
मतलब this question will submit to.